भारत के ऐसे बहुत सारे शहर हैं जिन्होंने भारत की आज़ादी के समय एक बहुत ही महत्वपूर्ण हिस्सा अदा किया था और जो भारत की आज़ादी की लड़ाई शुरू हुई थी अठारह सौ सत्तावन में, उस समय एक ऐसा शहर था जो आज भारत के प्रदेश Uttar Pradesh की कैपिटल है, जिसे हम Lucknow के नाम से जानते हैं। और Lucknow की एक ऐसी जगह है जो कि अठारह सौ सत्तावन की लड़ाई का एक बहुत ही महत्वपूर्ण हिस्सा अदा करती है। उस जगह का नाम है the British Residency. आज के समय Lucknow की सबसे बड़ी tourist attractions में से एक है Lucknow की British Residency, जो कि अठारह सौ सत्तावन में हुई इंडिपेंडेंस की पहली लड़ाई का एक बहुत ही बड़ा सबूत है। British Residency बनवाई गई थी सत्रह सौ चौहत्तर में, जब नवाब शुजाउद्दौला और ब्रिटिशर्स के बीच में एक ट्रीटी साइन हुई थी। उसके बाद नवाब आसफुद्दौला ने जब अपनी कैपिटल फैजाबाद से Lucknow में शिफ्ट कर दी, तब जाके उन्होंने ये Lucknow Residency बनवाई सत्रह सौ पचहत्तर में। हालांकि अठारह सौ सत्तावन की आजादी की पहली लड़ाई में Lucknow की इस British Residency पे क्रांतिकारियों ने लगातार काफी दिनों तक बंदूकें और बमबारी करी, जिसकी वजह से यह Residency काफी हद तक तबाह हो गई थी। और उस लड़ाई में चलने वाली तोपें और बंदूकों की गोलियों के निशान आप आज भी British Residency की हर बिल्डिंग पे देख सकते हैं। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है doctor Anuj Bansal and welcome to Anuj Bucket. आज इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं Lucknow की फेमस British Residency के बारे में। जी हाँ, हम आपको एक बहुत ही रोमांचक सफर पे लेके चलेंगे, जिसमें हम आपको पूरी British Residency अंदर से दिखाएंगे और बताएंगे कि इस Residency में कौन कौन सी बिल्डिंग है जो अभी बची हुई है और पुराने जमाने में उन सारी बिल्डिंग्स का क्या रोल अदा किया जाता था। तो हमारी ये वीडियो एंड तक देखना और यदि आप नए हैं तो हमारा चैनल जरूर सब्सक्राइब करें। बस दबाइए लाल बटन, जिसके बाद घंटे के निशान के साथ दबा सकते हैं आप ऑल नोटिफिकेशन। पर सबसे पहले हम आपको ये बता दें कि Lucknow की British Residency आज के समय में एक बहुत ही बड़ा टूरिस्टिक स्पॉट बन चुकी है, जिसकी एंट्री फीस है इंडियंस के लिए पंद्रह रुपए और फॉरेनर्स के लिए दो सौ रुपए, और जिसकी टाइमिंग है सुबह सात बजे से लेकर शाम को छह बजे तक की। अब अगर आप British Residency घूमना चाहते हैं तो वहां का ये नक्शा आपको बहुत हेल्प करेगा, जिसमें जनरल पब्लिक की एंट्री होती है यहाँ से गेट नंबर वन से, और अंदर आते ही जो आपको सबसे पहली चीज दिखेगी वो होगी नंबर एक Bailey guard gate. Bailey guard gate जो कि बनवाया गया था British Residency के साथ, वह गेट आज भी अपना पूरा रोल अदा कर रहा है। आज भी British Residency की main entry Bailey guard gate से ही होती है। ये गेट बनवाया था नवाब सादत अली खान ने और इसका नाम उन्होंने कैप्टन जॉन बाइली के नाम पे रखा, उनको ऑनर करने के लिए। अठारह सौ सत्तावन में क्रांतिकारियों के द्वारा होने वाली घेराबंदी में इस गेट को काफी नुकसान पहुंचा था। उस समय इस गेट का दरवाजा बंद कर दिया गया था अंदर से और एक हैवी मशीन गन इसकी सुरक्षा के लिए रखी गई थी। बट क्योंकि क्रांतिकारियों ने काफी भारी मात्रा में इस जगह पे हमला किया था, इसीलिए इस गेट को काफी नुकसान पहुंचाया गया। लेफ्टिनेंट अलेक्जेंडर जो कि इस गेट के इंचार्ज थे, उस समय यहाँ पे मारे गए थे। बेलीगार्ड गेट से थोड़ी अंदर आते ही सीधे हाथ पे आपको दिखेगी British Residency की पहली बिल्डिंग, जिसका नाम है नंबर दो ट्रेजरी बिल्डिंग। British Residency की ट्रेजरी बिल्डिंग बनके पूरी हुई थी अठारह सौ इक्यावन में, जिसको बनाने की कॉस्ट उस समय लगी थी तकरीबन सोलह हजार आठ सौ नब्बे रुपए। पहले के समय यह बिल्डिंग ब्रिटिशर्स का खजाना रखने के लिए यूज की जाती थी, लेकिन अठारह सौ सत्तावन की घेराबंदी में इस जगह को गोलियां बनाने के लिए यूज किया गया। कहते हैं उस समय की घेराबंदी में इस बिल्डिंग को सबसे ज्यादा नुकसान पहुंचा था और सबसे ज्यादा तोपों और बंदूकों की गोलियों के निशान आप इस बिल्डिंग में आज भी साफ साफ देख सकते हैं। ट्रेजरी बिल्डिंग के बाहर ही आपको इस जगह की तीसरी अट्रैक्शन दिखेगी, जिसका नाम है नंबर तीन कर्नल रॉबर्ट होप मेमोरियल, जो कि अठारह सौ सत्तावन की घेराबंदी के समय इस पोस्ट को संभाल रहे थे और यहाँ पे उन्होंने बहुत ही बहादुरी से लड़कर इस जगह की रक्षा करी, इसलिए उनकी रिस्पेक्ट में यह टावर British Residency में बनाया गया है। थोड़ी आगे बढ़ के ही आपको इस जगह की अगली स्पेशल बिल्डिंग दिखेगी, जिसका नाम है नंबर चार बैंक्वेटिंग हॉल। बैंक्वेटिंग हॉल शायद British Residency की सबसे सुंदर और सबसे लाजवाब बिल्डिंग है। इसे भी नवाब सादत अली खान ने बनवाया था और ये बिल्डिंग उस समय के फंक्शंस ऑर्गेनाइज करने के लिए बनाई गई थी। यहाँ के ग्रैंड अपार्टमेंट्स, स्पेशियस सलून्स, यहाँ के शैंडलियर्स, यहाँ की नकाशी, सिल्क का काम और शीशे का काम उस समय बहुत ही खूबसूरत माना जाता था। कहते हैं इसी जगह पर Lucknow का सबसे सुंदर और सबसे हाई क्वालिटी फर्नीचर भी रखा जाता था। आज के समय ये दो इमारता बिल्डिंग की छत नहीं है और जब भी आप ये जगह घूमने जाएंगे आपको आज भी ऐसा लगेगा कि आप एक बहुत ही सुंदर बिल्डिंग में घूम रहे हैं। इसी बिल्डिंग में आपको एक मार्बल का फाउंटेन भी दिखेगा और वह देखते ही आपको समझ आ जाएगा कि क्यों उस समय यह बिल्डिंग इतनी इंपॉर्टेंट थी। अब दूसरी तरफ आपको दिखेगी इस Residency की सबसे इंपॉर्टेंट बिल्डिंग, जिसका नाम है नंबर पांच डॉक्टर फेरर्स हाउस। इस बिल्डिंग का नाम रखा गया है डॉक्टर फेरर के नाम पे, जो कि Residency के समय इस जगह के सर्जन थे। इस हाउस की सबसे खास बात है कि ये British Residency में बनने वाले बाकी सभी बिल्डिंग से ऊंचाई पे बना है, जिसके दोनों तरफ बहुत ही सुंदर गार्डन बने हुए हैं। इस घर के ग्राउंड फ्लोर पे आपको एक सूट देखने को मिलेगा, जिसका एक दरवाजा गार्डन की तरफ खुलता है और दूसरा दरवाजा सिटी की तरफ। इसी बिल्डिंग के अंदर आपको एक स्विमिंग बाथ टब भी देखने को मिलेगा और दो ऐसे रूम जो कि जनरल पर्पस के लिए बनाए गए थे। इस बिल्डिंग के अंदर आपको एक तहखाना भी देखने को मिलेगा, जिसे हम एक अंडरग्राउंड रूम भी कह सकते हैं, जो कि आपातकालीन सिचुएशन के समय बच्चों और औरतों के छिपने के काम आता था। इसी रूम में सर हेनरी लॉरेंस को शिफ्ट कर दिया गया था जब अठारह सौ सत्तावन की घेराबंदी की गई थी और दो दिन बाद यहीं सर हेनरी लॉरेंस की जान गई। नंबर छह, मस्जिद और इमामबाड़ा। पूरे British Residency में आपको सिर्फ एक ही ग्रुप ऑफ बिल्डिंग ऐसी दिखेगी जो कि पुराने अवध स्टाइल में बनाई गई थी। इस बिल्डिंग का नाम है यहाँ का मस्जिद और यहाँ का इमामबाड़ा, जो कि नवाब नासिरुद्दीन हैदर जी ने बनवाई थी। यह जगह एक एक्सीलेंट एग्जाम्पल है इंडो यूरोपियन स्टाइल का। नवाब नासिरुद्दीन की बीवी मुकदरा आलिया, उनकी माँ और उनकी सौतेली बहन इस जगह पर रहा करती थी। यह जगह Residency की बेगम कोठी के बिल्कुल बगल में है और इस जगह पर भी आपको अठारह सौ सत्तावन में हुई जंग के अवशेष देखने को मिलेंगे। कहते हैं उस समय इस मस्जिद और इस इमामबाड़े को बनवाया था अवध के सबसे बेहतरीन कारीगरों ने और यह बिल्डिंग British Residency की सबसे अलग तरीके से बनाई गई बिल्डिंग में से एक है। नंबर सात, बेगम कोठी।
British Residency की सबसे विचित्र बिल्डिंग है यहाँ की बेगम कोठी, जो कि बनवाई गई थी नवाब आसफुद्दीन दौला के द्वारा। हालांकि उन्होंने यह बिल्डिंग बेच दी सैक्विले मार्कस टेलर को, जो कि इस रेजिडेंसी के असिस्टेंट थे। आगे जाके टेलर ने भी यह बिल्डिंग अठारह सौ दो में जॉर्ज प्रेंडरगस्ट को बेच दी और फिर प्रेंडरगस्ट ने यहाँ पर एक यूरोपियन शॉप स्टैब्लिश करी, जो कि बाद में फिर से बिक गई जॉन क्लॉडन को। कहते हैं मलिका मुखदरा आलिया, जो कि विलायती बेगम के नाम से मशहूर थी और वह यूरोपियन वाइफ थी नवाब नसीरुद्दीन हैदर की। वह अपनी माँ और अपनी सौतेली बहन के साथ इस बिल्डिंग में रहने आई थी नसीरुद्दीन हैदर की डेथ के बाद, और मलिका मुखदरा आलिया ही जॉन क्लॉडन की पोती थी और अंत में यह बिल्डिंग जॉन क्लॉडन को ही वापस बेच दी गई। इस बिल्डिंग का आर्किटेक्चर भी आपको अवध आर्किटेक्चर से मिलता जुलता दिखाई देगा। नंबर आठ, किचन हाउस। बेगम कोठी देखने के बाद आप बाहर निकलते समय नोटिस करेंगे एक टूटा फूटा स्ट्रक्चर, जो कि उस समय का बावर्ची खाना माना जाता था। यह वो जगह थी जहां उस समय के सोल्जर्स खाना खाने आया करते थे और यहाँ पर खाने की और इंडोर गेम्स की फैसिलिटी भी अवेलेबल थी। अठारह सौ सत्तावन के घेराबंदी में इस बिल्डिंग को भी टारगेट करके डिस्ट्रॉय किया गया था। नंबर नौ, the memorial museum. British Residency में आपको एक मेमोरियल म्यूजियम भी मिलेगा, जिसकी एंट्री टिकट आपको अलग से पे करनी पड़ेगी और ये वही म्यूजियम है जहां पर आपको अठारह सौ सत्तावन में हुए कत्लेआम के सारे अवशेष देखने को मिलेंगे। इस म्यूजियम में आपको मिलेगा पुरानी पेंटिंग्स, उस समय की फोटोग्राफ्स, बंदूकें, तलवारें, तोपें और उस घेराबंदी में इस्तेमाल हुए काफी सारे आइटम। इसी के साथ साथ इस पूरी रेजिडेंसी का मैप और मॉडल भी आपको इसी म्यूजियम में देखने को मिलेगा। इस म्यूजियम की पहचान है इसके बाहर रखी हुई दो सबसे बड़ी तोपें, जो कि British Residency की सुरक्षा के लिए इस्तेमाल की गई थी। इसलिए रेजिडेंसी जाने वाले इस म्यूजियम को जरूर देखें। नंबर दस, the main residency building. Museum से थोड़ी आगे बढ़ के आपको दिखेगी British Residency की मेन रेजिडेंसी बिल्डिंग, जो कि थ्री फ्लोर्स की एक इमारत है और जिसे तबाह करने ही अठारह सौ सत्तावन का घेराबंदी की गई थी। ये जगह अवध के चीफ कमिश्नर का रेजिडेंस हुआ करती थी और ये जगह बनवाई गई थी सादत अली खान के द्वारा। इस जगह पे आपको रहने के रूम्स, गार्डन्स और वरांडा भी देखने को मिलेगा। कहते हैं कि इसकी ऊपरी माले पे एक बिलियर्ड्स रूम, एक लाइब्रेरी और इसके ग्राउंड फ्लोर पे तीन रेजिडेंसी रूम और एक मिडल हॉल हुआ करता था। कहते हैं कि घेराबंदी के दौरान इस बिल्डिंग को सबसे ज्यादा नुकसान पहुंचाया गया था, लेकिन इतना झेलने के बाद भी यह बिल्डिंग आज भी शान से British Residency में खड़ी है। नंबर ग्यारह, अदर बिल्डिंग्स। इन सारी बिल्डिंग्स के साथ साथ British Residency में बाकी बिल्डिंग्स भी थी जो कि पूरी तरीके से डिस्ट्रॉय कर दी गई, जिनमें आता था सोगो हाउस, जो कि सोगो नाम की स्कूल टीचर का घर था, एंडरसन पोस्ट, जो कि कैप्टन एंडरसन ट्वेंटी फिफ्थ बटालियन की दो मंजिला इमारत थी, ओमनी हाउस, जिसमें उस समय के जुडिशियल कमिश्नर रहा करते थे, यहाँ का पोस्ट ऑफिस और यहाँ का जुडिशियल पोस्ट। ये सारी बिल्डिंग अठारह सौ सत्तावन के घेराबंदी में बर्बाद कर दी गई। तो ये थी British Residency Lucknow के बारे में पूरी जानकारी। हमें आशा है आपको वीडियो पसंद आई है। पसंद आई है तो लाइक करें, नए हैं तो सब्सक्राइब करें और यदि आपको कोई सवाल है तो हमारे कमेंट्स में जरूर लिखें। हम कोशिश करते हैं कि अपने हर कमेंट के सवाल का जवाब जरूर दें।
और यदि आपको लगता है ये वीडियो किसी के काम आई है तो शेयर जरूर करें, या फिर हमारा thanks button या ज्वाइन बटन क्लिक करके आप हमें सपोर्ट भी कर सकते हैं। इसी तरह हमने Lucknow की बाकी जगहों की top places to visit in Lucknow की वीडियो भी बना रखी है, जाके वो जरूर देखें, या फिर आप डाउनलोड कर सकते हैं हमारी anuj bucket की app. So it was very nice to be with you again. Be well, नमस्ते।
हमारे चैनल की सारी ट्रिप्स के बिहाइंड the scenes आपको मिलेंगे हमारे इंस्टाग्राम चैनल पे। तो हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ साथ हमारे इंस्टाग्राम हैंडल को भी फॉलो करें और वहां जाके देखें कि कैसे बनाते हैं हम ये सारी वीडियोस। तो बस अभी इंस्टाग्राम पे जाओ और हमारा फॉलो बटन।